हेलो एवरिवन आज मैं आपके लिए एक नई बहुत है डिलिश्योज माउथ वाटरिंग रेसिपी लेकर आई हूँ यह आप इसे स्टार्टर की तरह यूज कर सकते हैं या फिर ऐसा साइड डिश कर सकते हैं किसी भी ओकेशन के लिए तो इंग्रीडियंस देखने से पहले अ कॉन फ्लावर, चार टेबल स्पून मैदा, एक अंडा, आदा चमच काली मिर्च पाउडर, आदा चमच बेकिंग पाउडर, एक चोटा चमच नमक, और हम लेंगे थोड़ी हरी प्यास और शिमला मिर्च, एक बड़ी प्यास, एक हरी मिर्च, तीन लहसन की कलिया, दो चमच सोया सॉस, दो चमच टोमैटो केचप, एक चमच चिली पेस्ट, तो यह रहे हमारे इंग्रीडियन्स, तो चलो अब हम बनाना शुरू करते हैं, तो सबसे पहले अब हम चिकन को मारिनेट करेंगे, तो मैंने यहां पे चिकन ले लिया है और अब हम इसको लंबे स्लाइस में काटेंगे, क्या आप देख सकते हैं उसी तरी के से काट रही हूं मैंने सारे पीसिस को इस तरीके से काट लिया है मैंने याब एक बड़ा बॉल लिया है और अब हम इसमें आटा एड़ करेंगे और साथ ही हम इसमें कॉन फ्लॉर एक अंडा और काली मिर्ची दालेंगे और साथ ही नमक बेकिंग पाउडर दाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी आट कर रही हूँ ताकि इसका अच्छे से पेस्ट बन जाए इसको अच्छे से बीट करें ताकि इसमें कोई लंप्स ना रहे और आपको ध्यान रखना होगा कि ये ज्यादा थिक और ज्यादा ही बॉटरी नहीं होना चाहिए तो जिसे कि आप देख सकते हैं मेरी कंसिस्टिंसी को ये ना ही ज्यादा थिक बनी है और ना ही ज्यादा बॉटरी है अब हम इसमें चिकन आट करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे 10 मिनिट तक रख देंगे जब तक ये मैरिनेट होता रहेगा तब तक हम यहाँ साइड में सबजियां काट लेंगे प्यास को हम यहाँ पे रफली लॉंग साइज चॉप करेंगे मैंने यहाँ पे तीन अलग-अलग कलर की शिम्ला में चले हैं आप कोई भी ले सकते हैं और हम इसको लंबा-लंबा काट लेंगे मैंने यहाँ हमारा चिकन अब मैरिनेट हो चुका है तो चलो अब हम इसको फ्राइ कर लेते हैं कड़ाई में मैंने यहाँ पे 250 गरम तेल डाला है तो जिसे कि आप देख सकते हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम चिकन को एक एक करके डालेंगे ताकि यह चिपक न जाए जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे चिकन अच्छे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं चलो अब हम इसको निकाल लेते हैं इसी तरह हम सारी चिकन को फ्राइ करके निकाल लेंगे मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी कड़ाई ली है कड़ाई गरम होने के बाद अब हम इसमें एक बड़ा चमश तेल डालेंगे और अब हम सभी चीजों को हाई फ्लेम में पकाएंगे मैंने यहाँ पर लहसन डाला और इसको अच्छे से फ्राइ किया थोड़ा सा फ्राइ होने के बाद अब हम इसमें प्यास डालेंगे प्यास को हम थोड़ा सा पकाएंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए हमें प्यास को ज्यादा नहीं बुनना है अब हम इसमें सोयासोस डालेंगे और साथ हम इसमें चिली पेस डालेंगे और टोमाटो कचप भी डाल देंगे इसको अच्छे से स्टर करने के बाद इसमें शिमला मिर्च भी डाल देंगे शिवला मिर्च को अच्छी से स्टर करने के बाद हम इसमें हरी मिर्च और स्प्रिंग ओनियन्स दाल देंगे फारी चीजों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप हम इसमें फ्राइ किया हुआ चिकन ना लेंगे इसको अच्छे से मिक्स करें जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बहुत अच्छी से खुश्बू आ रही है बस मैंने यहाँ पे दो तिन चम मज थोड़ा सा पानी चिनका है हमारा चिकन लगभग बनके तयार हो चुका है आखिर में मैं यहाँ पे गानिश के लिए तिल और कलोंजी को लाइट से भूनूंगे और इसको लाइट से भूनने के बाद चिकन में आड़ करूंगी अब हमारी रेसिपी बनके तयार हो चुकी है तो चलो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है और यह बहुत टेस्टी भी है और आगर आपको पसंद आई होगी कमेंट करके जरूर बताना की वीडियो कैसी लगी तो इसको लाइक जरूर करना अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने ना और वो बेल नोटिफिकेशन को दबाना मत बूलना और आपने फ्रेंज और फैमिली सबके साथ टी रेसिपी शेयर करना मैं आपको मिलूंगी अगले वीडियो में तब तक के ल